Hello friends, my name is Umesh Paliwal, I am the co-founder of UnlistedZone. Friends, आज मैं जो वीडियो बना रहा हूँ वहाँ मैं डिस्कस करूँगा Care Health Insurance जो एक unlisted share मार्केट के अंदर अवेलेबल है, उसके फर्स्ट सिक्स मंथ्स के अंदर रिजल्ट कैसे रहे, लास्ट ईयर के जो छह मंथ्स है उनसे कंपेयर करूँगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं, किसी भी हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी को जब आप स्टडी करते हो तो उसको दो पैरामीटर में स्टडी किया जाता है। दो पैरामीटर में कहने का मतलब यह है कि उनके, उनका पैसा कमाने का जो तरीका होता है उसमें दो तरीके से बिजनेस के अंदर पैसा आता है। पहला आता है उनका जो कोर बिजनेस है। तो मैं कोर बिजनेस की बात करता हूँ तो कोर बिजनेस का मीनिंग ये होता है कि अगर मैं किसी भी हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी की बात करता हूँ तो उसका कोर बिजनेस है हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसी बना के मार्केट के अंदर बेचना। उनसे जो प्रीमियम आता है वो उनकी इनकम होती है। This is the one way to earn income. Second क्या होता है कि जब भी इंश्योरेंस बेचते हैं तो उनके पास बहुत सारा प्रीमियम आता है। ऐसा तो नहीं मैं एक पॉलिसी एक को बेच रहा हूँ, लाखों में पॉलिसी बेची जाती है। तो आप सोचो दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपये का मिनिमम प्रीमियम आपके मार्केट के अंदर होता है। एवरेज प्रीमियम की बात करते हैं तो इनके पास लाखों करोड़ रुपये आता है। वो जो लाखों करोड़ इनके पास आता है वो कहीं ऐसा तो नहीं कहीं इन्वेस्ट करना है, कहीं खर्च होना है, क्योंकि ये तो एक सर्विस सेक्टर है, कोई मैन्युफैक्चरिंग तो होनी नहीं है कि प्रोडक्ट लाना है, रॉ मटेरियल कॉस्ट है, कुछ नहीं। एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय पॉलिसी बनाते हैं, मार्केट के अंदर बेचते हैं। तो जो पैसा इनके पास आता है वो ये पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। आईआरडीए गाइडलाइन है जो इनकी रेगुलेटरी अथॉरिटी है कि आप पैसे को कहाँ लगा सकते हो, उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ये अपने पैसे को मार्केट के अंदर या गवर्नमेंट बॉन्ड्स के अंदर पैसा लगाते हैं, वहाँ से इंटरेस्ट कमाते हैं, वहाँ से भी अच्छी खासी इनकम आती है। तो दो सोर्स ऑफ इनकम होते हैं किसी भी हेल्थ इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर। पहला प्रीमियम इनकम जो कोर बिजनेस है, सेकंड इन्वेस्टमेंट इनकम। तो आज जब मैं स्टडी करूंगा Care Health Insurance का तो आपको दिखा दूंगा कि इन्होंने कोर बिजनेस से कितना कमाया है और इन्वेस्टमेंट बिजनेस से कितना कमाया है, ताकि आपको एक क्लियर आइडिया लग जाए कि हेल्थ इंश्योरेंस जो Care Health Insurance है ये अपने इंश्योरेंस बिजनेस से कितना कमा रहा है और अपने इन्वेस्टमेंट बिजनेस से कितना कमा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये फिगर्स मैं बताऊं लैक्स में है, ठीक है। अब अगर मैं फर्स्ट सिक्स मंथ की बात करूं, up to the quarter ended thirty September two zero two one, यानी जो लास्ट ईयर का जो छह मंथ थे उसके अंदर लगभग इनकी जो इनकम थी, प्रीमियम अर्न इन्होंने किया था लगभग वन जीरो नाइन थ्री करोड़ का। प्रॉफिट एंड लॉस कुछ रिडेम्पशन हुआ था वन पॉइंट नाइन एट करोड़ का, इंटरेस्ट डिविडेंड रेंट मिला था कुछ इनको साठ करोड़ का। तो टोटल इनकी जो इनकम थी वो लगभग थी वन वन फाइव सिक्स करोड़ की, यानी ग्यारह सौ छप्पन करोड़ की टोटल इनकम थी। अगर मैं इस साल कंपेयर करूं तो देखिए थोड़ा सा प्रीमियम कम हुआ है for the quarter, sorry up to quarter this, not कम नहीं हुआ है। यहां पे देखिए इस फिगर को देखिए, लास्ट ईयर लगभग 1100 करोड़ का इनका टोटल प्रीमियम अर्न था, इस बार लगभग 1760 करोड़ का प्रीमियम अर्न हुआ है। यानी जो इस साल के फर्स्ट सिक्स मंथ है <clears throat> इन्होंने बहुत सारी पॉलिसीज बेची हैं as compare to last six month, last year के सिक्स मंथ। इसका मतलब अच्छी खासी ग्रोथ हमें प्रीमियम के अंदर नजर आ रही है। जो इंटरेस्ट डिविडेंड रेंट इनकम है वो भी 60 करोड़ से बढ़ के कितनी हो गई, 73 करोड़ हो गई। So if I see the total, last year लगभग 1156 करोड़ था, इस बार 1835 करोड़ है। यानी अगर मैं इंश्योरेंस बिजनेस की बात करूं, इसके इनकम की बात करूं, तो फर्स्ट सिक्स मंथ के अंदर ऑलमोस्ट 60 से 70% की ग्रोथ हमें यहां नजर आ रही है। अब ये तो हो गया इंश्योरेंस बिजनेस कितना कमा रहा है। अब जब इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर आप कमाई करोगे तो खर्चे भी होंगे। खर्चे कौन-कौन से होंगे? सबसे पहला होता है क्लेम इनकर्ड। किसी भी इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट खर्चा, सबसे बड़ा खर्चा होता है क्लेम्स का। अगर कोई बीमार पड़ता है, वो हॉस्पिटलाइज होता है, तो Care Health Insurance उसको क्लेम्स देता है। अगर मैं क्लेम्स की बात करूं, इस साल नौ सौ बासठ करोड़ है। वो अब देखो 1100 करोड़ के प्रीमियम पे 870 करोड़ का क्लेम्स था, यहां पे 1760 करोड़ के प्रीमियम पे केवल नौ सौ बासठ का क्लेम है। इसका रीजन ये, लास्ट के जो सिक्स, लास्ट ईयर के जो सिक्स मंथ थे ना, उसमें कोविड का बहुत इफेक्ट था, तो बहुत ज्यादा लोग बीमार हुए थे। उसकी वजह से आपने देखा होगा कि कंपनी लॉस में भी आई थी, मैं दिखा दूंगा आपको। लेकिन इस साल आप देखोगे तो क्लेम्स जो है ना कम हो गए हैं। कमीशन क्या होता है कि जब ये अपनी पॉलिसी बेचते हैं तो डायरेक्ट वेबसाइट से बेचते हैं या फिर ये अपने एजेंट्स के थ्रू बेचते हैं। तो जब एजेंट्स के थ्रू बेचते हैं तो इनको कमीशन पे करना पड़ता है। तो लास्ट ईयर लगभग इन्होंने 25 करोड़ का कमीशन पे किया था, इस साल 204 करोड़ का कमीशन है। Operating expenses related to insurance business, यानी इंश्योरेंस बिजनेस को जो लोग चला रहे हैं उसमें जो ऑपरेशन में खर्चे आते हैं, इंप्लॉइज का खर्चा है, रेंट है, बाकी सारी चीजें, उसमें लगभग 596 करोड़ इन्होंने खर्च किए। लास्ट ईयर 453 करोड़ था। तो ओवरऑल अगर मैं देखूं तो खर्चे इनके लगभग 1763 करोड़ के हैं। लास्ट ईयर कितने थे? 1261, यानी लास्ट ईयर इनकम कम थी, खर्चे ज्यादा थे क्योंकि क्लेम्स बहुत ज्यादा थे, तो उसकी वजह से लॉस में था लगभग 105 करोड़ के ऑपरेटिंग लॉस में। जब मैं ऑपरेटिंग लॉस की बात करता हूं, जैसे मैंने आपको वीडियो शुरू में बताया था कि ये वो लॉस है जो इंश्योरेंस बिजनेस को हो रहा है, लेकिन इस साल देखें तो ये 72 करोड़ के प्रॉफिट में आ गए। यानी फर्स्ट सिक्स मंथ के अंदर अगर Care Health Insurance की आप बात करोगे, they have come in profit as compared to last year, because last year the, the business was impacted by COVID-19 and claims occurred were 869 crore. तो ऑपरेशन से हमने समझ लिया बिजनेस कि ऑपरेशन से जो कोर ऑपरेशन उससे प्रॉफिट में आ गया। अब इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं कि इन्वेस्टमेंट से कितना कमा रहा है।
ये देखिए, ये पूरा का पूरा ऑपरेटिंग प्रॉफिट लॉस यहाँ पे आ गया 72 करोड़ का, लास्ट ईयर 105 करोड़ का लॉस था, लास्ट ईयर सिक्स मंथ जो थे। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट तो लगभग 47 करोड़ है इंटरेस्ट डिविडेंड रेंट की, ठीक है। बाकी profit on sale of investment कुछ 3.5 करोड़ है। तो टोटल जो आ गया वो लगभग आ गया 121 करोड़, यानी टोटल में जोड़ दूं टोटल इनकम, हाँ अगर जोड़ दें इन्वेस्टमेंट की प्लस इंश्योरेंस बिजनेस की 121 करोड़ है। लास्ट ईयर ये लॉस में था। ओवरऑल देखें तो ओवरऑल देखोगे आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लगभग 90 करोड़ का है, ठीक है, अप टू क्वार्टर दिस, और लास्ट ईयर 57 करोड़ के लॉस में था ओवरऑल। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि इस छह मंथ के अंदर लगभग 90 करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कर लिया, जो कि लास्ट ईयर 57 करोड़ का लॉस था। तो हम ओवरऑल कह सकते हैं कि रिजल्ट बहुत अच्छे आए हैं। अब किसी भी इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका प्रीमियम, कि कितना प्रीमियम अर्न कर रहा है। तो उसका मैं आपको दिखा देता हूं कि इनका आज की डेट में प्रीमियम कितना अर्न हो चुका है। देखो अगर आप अप टू सितंबर देखोगे जो लास्ट ईयर का था, तो इनका जो टोटल प्रीमियम था ना वो लगभग 1677 करोड़ का टोटल प्रीमियम आया था। अगर मैं इस साल की बात करूं तो इस साल आ गया 2395, यानी प्रीमियम के अंदर भी अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है। इसका मतलब यह है कि बहुत सारी पॉलिसीज मार्केट के अंदर बेच रहे हैं कस्टमर्स को। और आपने देखा है कि पिछले दो सालों में जब से कोविड आया है तो हेल्थ इंश्योरेंस के लिए लोगों का जो माइंडसेट है वो चेंज हुआ है। पहले लोग हेल्थ इंश्योरेंस को एक एक्सपेंस समझते थे, लेकिन अब उन्हें पता लग गया है कि अगर आप एक बार हॉस्पिटलाइज होते हो तो कितना खर्चा एक हॉस्पिटल के अंदर आ सकता है। तो इसी की वजह से क्या बहुत ज़्यादा लोग अब पॉलिसी खरीद रहे हैं, तभी तो इनका प्रीमियम बढ़ रहा है देखो, और इसकी वजह से इनकी इनकम बढ़ रही है। सो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ, कंक्लूड करता हूँ इस वीडियो को कि पहले सिक्स मंथ्स के अंदर अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है as compare to last year, क्योंकि लास्ट ईयर क्लेम्स बहुत ज़्यादा थे। इंश्योरेंस जो बिजनेस है उस बिजनेस से प्रॉफिट में है और इन्वेस्टमेंट बिजनेस तो हालांकि प्रॉफिट में है ही। तो टोटल 90 करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट इस छह मंथ के अंदर किया है, जो कि लास्ट ईयर 57 करोड़ का लॉस था। अगर वैल्यूएशन की बात करें तो लगभग डेढ़ सौ रुपये की वैल्यूएशन पे अवेलेबल है अनलिस्टेड मार्केट के अंदर। और अगर इसके नंबर ऑफ शेयर देखें तो लगभग 94 crore number of shares outstanding है, नंबर ऑफ शेयर्स तो लगभग 14,000 करोड़ की वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। अगर मैं इसको स्टार हेल्थ से कंपेयर करूँ, स्टार हेल्थ लगभग आपका, अगर आप स्क्रीनर पे चले जाओगे तो स्टार हेल्थ लगभग चौंतीस हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, ठीक है। तो इसके कंपैरिजन में आप देखो, हालांकि स्टार हेल्थ का प्रीमियम बहुत ज़्यादा है, जैसे मैं आपको बताया कि Gross Written Premium चौबीस सौ करोड़ का है सिक्स मंथ्स के अंदर, तो लगभग हम मान सकते हैं कि इस साल लगभग पाँच हज़ार करोड़ का Gross Written Premium आएगा। स्टार हेल्थ में लास्ट ईयर ही वो लगभग नौ से दस हज़ार करोड़ का था, तो ये ऑलमोस्ट डबल बड़ी कंपनी है। तो हम कह सकते हैं कि health insurance, Care Health Insurance जो है as compare to Star Health थोड़ा सा हमें वैल्यूएशन के मामले में ठीक लगता है। 120-25 के आसपास अगर मिले तो ज़्यादा बढ़िया है इसके अंदर एंट्री करने का। तो इसी के साथ मैं वीडियो को अंत करता हूँ। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में मैंने डिस्कस किया Care Health Insurance के रिजल्ट्स। अगर आपको रिजल्ट्स अच्छे लगते हैं तो इस रिजल्ट्स को आप अपने जो इन्वेस्टर्स हैं, फ्रेंड्स हैं, जो अनलिस्टेड मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनके साथ आप शेयर कर सकते हैं, ताकि उनको पता चले कि मार्केट के अंदर जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो किस तरह के रिजल्ट्स आ रहे हैं, ताकि इन्वेस्टमेंट करना आसान हो। और एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारे जो भी वीडियोस हम बनाते हैं वो वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। Thank you.